दो नंबर काम करोगे तो जाओगे जाओगे, जीएसटी नहीं दोगे फ्री का खाओगे, जीएसटी नहीं दोगे फ्री का खाओगे।
ठीक है, खाओगे।
नहीं, सबसे पहली बात तो rahul gandhi के बयान को सीरियसली लेना ही नहीं चाहिए। वो कब क्या बोलते हैं उनको खुद नहीं पता है।
तुम नफरत बांटोगे हम प्यार बांटेंगे, जलते रहोगे, तिरंगे तक रहोगे, हम चांद तक चले जाएंगे।
मेरा भी पैसा जेबीजी में फंसा हुआ है। उस समय कांग्रेस की सरकार थी, उसके पैसे का हिसाब कौन देगा?
कांग्रेसियों ने दो तिरंगा बना दिया, एक पाकिस्तान का बना दिया, एक इंडिया का बना दिया।
जैसा अंग्रेजों ने करा वही काम कांग्रेस ने करा।
दो तिरंगा बना दिया।
डिवाइड और फूट फूट बांटो राजनीति। आप कभी भी इनकी डिबेट सुन लो, ये केवल केवल और केवल लोगों के बीच में वहमस पैदा करते हैं।
आपने से मोदी जी ने क्या पैसा लूटा, आप ये मुझे बता दो, बताइए।
है व्यापार खत्म कर दिया। मेरी फैक्ट्री थी, सुन लो बात मेरी लुधियाना में फैक्ट्री थी, बंद हो गई है। जब से मोदी आया काम ही नहीं रहा।
दो नंबर काम करो तो जाओगे,
तो जाओगे ही, वो तो जाओगे ही, दो नंबर काम करोगे, एक नंबर काम तो
दो नंबर काम करोगे तो जाओगे जाओगे, जीएसटी नहीं दोगे फ्री का खाओगे, जीएसटी नहीं दोगे फ्री का खाओगे।
ठीक है खाओगे।
इस देश में रहो, इस देश का जीएसटी दो।
जाते जाते हारते हारते कुछ तो उगल के ही जा रहे हैं साहब। जाएंगे, ये सरकार जाने वाली है।
मेरे चाचा जी 2024 में चुनाव होगी, 2024 में चुनाव होगी।
कुछ तो दुख होगा जाने का।
आप इसी कर्नाटक पैलेस से झंडा के सामने आइएगा और आपसे मैं निवेदन करता हूँ, आइएगा हाथ जोड़ के, आपसे सवाल होगी। फिर
मैं आपको लड्डू भी खिलाऊंगा,
ये भटकेंगे नहीं वहाँ
370 हटा ना, 370।
लड्डू भी खिलाएंगे।
है सरदार जी, भटकेंगे नहीं।
सरकार जाने वाली है 2024 में, हम लड्डू खिलाएंगे।
सर 2024 को लेके क्या माहौल है, क्या लगता है?
मैम बिल्कुल narendra modi सरकार होने वाली है और अन्यथा जो पार्टी है बोल रही है ये बिल्कुल गलत है बोल रही है, इनके कुछ है ही नहीं। जो ये फॉरवर्ड करेंगे तो ये फंसे जाएंगे ना जब इनकी कंपनी। हाँ जी हाँ भाई सुन रहा हूँ।
1999 में सुपर बाजार बंद हो गया। हमने सुपर बाजार में आज भी 15 लाख रुपया लेना 2000 सन से सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है। उस टाइम बीजेपी की गवर्नमेंट थी, आज 2023 आ गया, आज भी बीजेपी की गवर्नमेंट है, आज तक एक रुपया नहीं मिला। सुप्रीम कोर्ट में केस जीत गए, दोबारा हाई कोर्ट में चला गया।
मगर इस पैसे के चक्कर, सुनो सुनो, पैसे के नहीं, पैसे के चक्कर में ही अपना पैसा निकालने के चक्कर में देश को बर्बाद करने के में लगे हैं।
सुनिए सुनिए, जो मेरा भी पैसा जेबीजी में फंसा हुआ है। उस समय कांग्रेस की सरकार थी, उसके पैसे का हिसाब कौन देगा?
भैया जो है वो है, इसमें क्या तुम्हारा पैसा।
हैं? ये तो कम से कम मोदी जी की सरकार है, सहारा वालों को मॉनिटर करके रखा हुआ है, पकड़ के रखा हुआ है। 10-10 हजार ही मिल रहे हैं, मिल तो रहे हैं, भाग तो नहीं
मैडम मैं अपने बेटी के नाम से जमा करता था सहारा इंडिया में। सुनो मेरा बात, मैं अपने बेटी के नाम से जमा करता था। चाचा एक मिनट, चाचा एक मिनट, अरे गांधी जी एक मिनट।
दिलवाएगा।
मेरे नाम, मैं अपने बेटी के नाम से 1-1 हजार रुपये जमा करता था घर पे। सहारा भाग गया। आज अमित शाह मोदी बैठ के तो सहारा तो मैं दूंगा, आज तो मिल रहा है ना, आज फार्म भरा जा रहा है, ऑनलाइन हो रहा है, पैसा मिलेगा।
और दूसरी बात, जो पैसा सहारा में जमा किया है, क्या भारत सरकार ने कहा था क्या जमा करने को?
ये तो चिट फंड तो हर जगह निकलते हैं।
इनको सुपर बाजार को मैं तो माल बेचा था, मैंने कोई पैसा थोड़ा जमा कराया था।
आपको क्या लगता है पिछले 9 सालों में केंद्र में कुछ काम नहीं हुआ? अच्छा,
कुछ नहीं हुआ जी। क्या काम हुआ आप बता दो, क्या काम हुआ?
जब पिछले 60-65 सालों में जो काम हुआ है वो इनको दिख नहीं रहा है, तो ये
60-65 सालों में जो कांग्रेस ने बनाया था इन्होंने बेचा है, वही काम हुआ है।
ये लोग 60-65 साल में जान दो क्या बनाया इन लोगों ने? हिंदू मुस्लिम को बंटवारा करा रहे हैं, ठीक नहीं, ये बंटवारा करा रहे हैं, लड़ाई करा रहे हैं। ये लोग 65 साल में
विपक्ष हमेशा निशाना
65 साल में 65 साल कह रहे हैं ना चाचा, 65 साल जो पहला साल होगा ना, ये लोगों ने दो देश बना कर छोड़ दिया।
अभी rahul gandhi का बयान आया है कि माइनॉरिटीज को जो है टारगेट किया जा रहा है, उन अल्पसंख्यकों के साथ जो है गलत हो रहा है।
नहीं, सबसे पहली बात तो rahul gandhi के बयान को सीरियसली लेना ही नहीं चाहिए। वो कब क्या बोलते हैं उनको खुद नहीं पता है। लेकिन फिर भी जहां राष्ट्रहित की बात है, जहां राष्ट्रहित की बात है, ये मुझे और मेरे जैसे 140 करोड़ भारतीयों को ये पूरा भरोसा है कि राष्ट्रहित में narendra modi जी का जो भी निर्णय और जो भी बयान होगा वो राष्ट्रहित के तरफ होगा।
जिस तरीके
जिंदाबाद था, है और रहेगा।
और अभी जो बोल रहे हैं, अभी rahul gandhi ने शिव के नाम पर ऐतराज किया, वो क्या है? अभी rahul gandhi क्या कर रहे हैं? यहाँ तो कर रहे हैं, मुसलमान हिंदू ऊपर भी वो करवा रहे हैं। अब शिव के नाम पर उनका ऐतराज क्यों है? ये क्या है? शिव के नाम के
शिव शक्ति से क्या दिक्कत?
कोई कुछ भी कहे, कोई कुछ भी कहे, शिव की शक्ति तो अपरंपार है, पूरे जगत के पिता है शिव जी, उसमें कोई
चांद पर झंडा लहराया है, इसमें समस्या क्या है?
ये फक्र की बात है, ये हमारे लिए है, आपके लिए, इनके लिए और 140 करोड़ भारतियों के लिए।
मैं पाकिस्तानियों और कांग्रेसियों को लेकर
अपनी बात खत्म करूंगा। कोई कुछ भी कर ले, कोई कुछ भी कह ले, आएंगे तो मोदी ही।
बात कहूँ,
इसरो का अगर निर्माण कांग्रेस ने नहीं किया होता तो आज चांद तक हमारा रॉकेट नहीं पहुंचा होता।
अगर देश का निर्माण कांग्रेस नहीं किया होता ना तो दो टुक नहीं होता।
चांद चांद पे झंडा आया
नहीं होता।
इधर आओ, भाग क्यों रहे हो?
नहीं, हाँ, कांग्रेस से पहले भी ये देश था। चांद पे झंडा आया वो बीजेपी की देन है, झंडे पे चांद आया वो कांग्रेस की देन है।
मेरा मैं बात कहूँ, तुम नफरत बांटोगे हम प्यार बांटेंगे। चाचा सुनो, तुम नफरत बांटोगे हम प्यार बांटेंगे, जलते रहोगे, तिरंगे तक रहोगे, हम चांद तक चले जाएंगे।
क्या क्या
कांग्रेस से पहले कहाँ गई?
बना तो पाकिस्तान का सुपारको भी है, उसका क्या हो गया? स्कूल बनने में जब तक अच्छा टीचर नहीं होगा स्कूल कभी आगे ग्रो नहीं करेगा।
स्कूल किसने बनाया?
स्कूल बनाने के अलावा टीचर कौन आया, सारी व्यवस्थाएं वही है, काम कौन करना उस पर डिपेंड करता है। और अगर आप इकोनॉमिक्स को थोड़ा पढ़ोगे ना, देखो चीखने चलाने से कुछ नहीं होता है। आप मुझसे लॉजिक्स पे बात करो, मैं आपको 10 पैरामीटर बताऊंगा।
मैं एक बात बताऊंगा, अभी आवास योजना जो मिला है,
मैं हर न्यूज़ पढ़ता हूँ सर, मैं हर न्यूज़ पढ़ता हूँ। आपको मैं ज्ञान बढ़ता। हाँ,
जो हिंदू थी
एक मुसलमान लड़के के चाटा पड़वाया लड़की से।
सर ये ना, ये इससे इसका मैनेजमेंट से कोई मतलब नहीं है, इसका किसी भी गवर्नमेंट से कोई मतलब नहीं है कि झापड़ मार दिया। मेन बात ये है कि पॉलिटिक्स में हम क्या कर रहे हैं। अगर ऊपर से मोदी सरकार सपोर्ट कर रही है तो बात अलग है। मुझे लगता है कि हम सारे पॉइंट्स को देखें तो जो गवर्नमेंट की इकोनॉमी नीति है, अगर हमारे जीडीपी देखें तो हम 650 बिलियन डॉलर पे इस समय है।
भारत G20 की अध्यक्षता करने,
G20 के अंदर भी, अगर G20 के अंदर भी आप देखो, जो स्टेचर आज हमारा है वो पहले कभी भी नहीं था।
वीडियो आप जरूर वायरल करना। तुम नफरत बांटोगे हम प्यार बांटेंगे, तुम नफरत बांटोगे हम प्यार बांटेंगे। आटा के लिए तरसोगे, तिरंगा पे चांद रहेगा। और मेरा जानते हो चांद कहाँ पहुंच गया? तिरंगा वहां तक पहुंच गया, वहां तक पहुंच गया। शिव जी के नाम से जलन हो रहा है, शिव जी के नाम से जलन हो रहा है।
गौरव की बात है भाई, हमारे गौरव
शिव जी थूक करता हूँ, कांग्रेसियों के मुंह पे थूक फेंकता हूँ, थूक फेंकता हूँ, rahul gandhi के मुंह में थूक फेंकता हूँ।
हम भी लाइक करते हैं, हमारा भी तिरंगा है, हम भी लाइक करते हैं, हमारी भी शान है ये, तेरी शान है क्या चलेगी बात है।
समस्या क्या है, तो दिक्कत क्या है?
तो भारत अरे बोले जाएगा, बोले जाएगा, सुनेगा नहीं। भारत की शान है तिरंगा, ये तो हम भी कह रहे, तू कहेगा ना, तू पैदा भी नहीं हुआ जब से तिरंगा है ये।
ओहो, जाओ जाओ। इनो कांग्रेसियों ने दो तिरंगा बना दिया, कांग्रेसियों ने दो तिरंगा बना दिया, एक पाकिस्तान का बना दिया, एक इंडिया का बना दिया,
देखो कांग्रेस, मुझे लगता है कि जैसा अंग्रेजों ने करा वही काम कांग्रेस ने करा।
दिया।
डिवाइड और फूड बांटो राजनीति। आप कभी भी इनकी डिबेट सुन लो, ये केवल केवल और केवल लोगों के बीच में वहमस पैदा करते हैं। कभी भी आप इनके संग काम कर लो, कांग्रेस कभी भी देश का भला नहीं चाहती।
rahul gandhi तो खुद प्यार मोहब्बत की बातें कर,
rahul gandhi की सब बकवास है, ये केवल एक स्टंट है जो ये इटली से सीख के आते हैं कि क्या बोलना है। ये जाके कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में समझते हैं कि मुझे बोलना क्या है। He is only learning the management how to speak, otherwise he is nothing. He can not be 5% of Modi. उसके अंदर लीडरशिप स्किल है ही नहीं। आप हमेशा देखो हिंदू विरोधी बातें करेगा, कोई उसके अंदर लॉजिक नहीं है और कोई लॉन्ग टर्म विजन की बात नहीं करता है। चाइना की बात करेंगे, नेहरू जी ने देखो सारा का सारा लैंड दे रखा है, और आज बात करेंगे चाइना में लद्दाख।
मैडम चाइना का बात जो बात कर रहे हैं ना, चाइना का बात कर रहे हैं, अपने बाप दादा पूछ किया वो किस चक्कर में गिफ्ट में दिया था तूने पीओके मेरा है और मैं लेके रहूंगा। अभी अमित शाह का खेल नहीं देखा है लोग। अमित शाह भी चाहेंगे ना मिनटों में ले लेंगे, मगर शांत रहो, सब प्यार से लेंगे।
ये नेहरू को श्रेय देने की बात है यहाँ पर हो रही है, चंद्रयान 3।
ओ अरे भाई, नेहरू नाम रखने से नेहरू हो जाएगा, नाम रखने से नेहरू हो जाएगा। नेहरू दो देश कर दिया, दो देश कर दिया नेहरू। गांधी भी था ना, गांधी वो भी चट्टा बट्टा उसी का था, गांधी चट्टा बट्टा। हम सुभाष चंद्र बोस वाले इंसान है, भगत सिंह वाले हैं, सुखदेव वाले इंसान हैं, ठीक है। ये नहीं करोगे मोदी वाले इंसान हूँ, इस देश के लिए मरता हूँ, इस देश के लिए पढ़ा नहीं हूँ, नौकरी करता हूँ दिल्ली में, मगर अभी नहीं देश के अंदर हूँ ना, आतंकवादी घुसे ना, सीने पर गोली खाने को तैयार हूँ।